हेलो GEMINI GEMINI यानी MITHUN राशि। नमस्ते, कैसे हैं आप? आई होप आप सब अच्छे होंगे। मैं सुरेश गौड़ स्वागत करती हूँ आपका आपके अपने ट्रिपल एस हिंदी टैरो पर। तो आज हम GEMINI के PAST, जो आपका अभी अभी जो PAST बीता है, जो रिसेंट PAST है और जो 72 आवर्स के लिए जो करंट एनर्जी है और जो अभी अभी नियरेस्ट आपका FUTURE होगा उसके लिए 25 OCTOBER से 31 OCTOBER तक एक वीकली यानी साप्ताहिक रीडिंग करने वाले हैं। और ये एक जनरल रीडिंग है, आप जानते हैं जिसके साथ जितना रेजोनेट होता है प्लीज़ एक्सेप्ट कीजिए, बाकी औरों के लिए पास कीजिए, क्योंकि ये जनरल रीडिंग होने के कारण ये एनर्जीज चेंज होती रहती हैं, ये सब पर मैच नहीं कर सकती। तो चलिए चलते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले देव, आप सब लोगों को दिवाली की मेरी तरफ से हार्दिक बधाई। आपके जीवन में ये दिवाली खूब सारी खुशियाँ, समृद्धि, यश और नाम लेकर आए। तो चलिए चलते हैं। आपका PAST, PRESENT, FUTURE और ये गाइडेंस के लिए आया है द हर्मिट। ये आपके FUTURE के लिए आया है। तो फ्रेंड्स, लग रहा है कि कहीं ना कहीं आप दूसरों को रास्ता दिखा रहे थे, आप काफ़ी समझदार दिखाई दे रहे हैं, काफ़ी बुद्धिमान दिखाई दे रहे हैं और लोग आपकी बातें भी सुनते हैं, उसको फॉलो भी करते हैं। तो आप अपना, आप दूसरों को हर चीज़, हर काम बताते हैं कि ये काम ऐसे करना चाहिए, वहाँ जाना चाहिए, इसमें आपको फ़ायदा है, इसमें आप, आपका नुकसान है, लेकिन कहीं ना कहीं दूसरों के चक्कर में आप अपने आप को भूल गए हैं। आप अपना खुद का काम नहीं करते, आप दूसरों को सलाह देते हैं लेकिन आप खुद उसको फॉलो नहीं करते। तो आपको अप, भी उसको फॉलो करने की ज़रूरत है, उस पर चले चलने की ज़रूरत है। अगर आप FUTURE में थोड़ा सा भी आपने अपने मन को एक तरफा करके मौन रहकर या शांत रहकर भगवान से मेडिटेशन आस्था लगाई है, मेडिटेशन किया है, प्रेयर की है, तो आपको कोई ना कोई इसमें पारदर्शिता, कोई ना कोई नई ज्योति ज़रूर मिली होगी, इसमें आपको गाइडेंस ज़रूर मिली होगी कि आपको PRESENT और FUTURE में क्या करना है। तो आपको थोड़ा सा इसमें एक तरफा रहकर, भले ही लोग आपको गलत समझें, तो आपको अपना डिसीजन लेने की इसमें ज़रूरत थी। थोड़ा सा रुक कर, ठहर कर, अगर जल्दबाजी अगर आपने नहीं की होगी और रुक कर ठहर कर थोड़ा सा मेडिटेशन प्रेयर के साथ आगे बढ़े हैं, तो देखते हैं आपका FUTURE और आपका PRESENT एनर्जी कैसी रहने वाली है। एस ऑफ कप्स, तो ये GEMINI आपकी जो करंट एनर्जी दिखाई दे रही है, जो 72 आवर्स के लिए हो सकती है, तो ये एक बहुत बड़ी खुशखबरी है, इतनी बड़ी न्यूज़ का कि आप शायद इसको सुनकर इमोशनल हो जाएँ, आप इसको सहन ना कर पाए, मतलब इतना खुशी आप को मिल जाए। जो ये कॉइन्स दिख रहा है, जो ये विनिंग दिख रही है, ये आपकी सक्सेस है, ये आपकी काबिलियत है। जो आपने PAST में मेहनत की की है, जो एफर्ट लगाए हैं, जो कोशिश की है, आपने भगवान में आस्था लगाई है, जो मेडिटेशन किया है, उसका कहीं ना कहीं भले ही आपको PAST में परेशानियों का, दिक्कतों का सामना करना पड़ा हो, लेकिन अभी आपकी एनर्जी इसमें नई बिगनिंग, नई शुरुआत होती दिखाई दे रही है। तो जिस चीज़ में भी अगर आप हाथ डालेंगे, कोशिश करेंगे, एफर्ट लगाते रहेंगे, मेहनत करेंगे और समय का सदुपयोग करेंगे, समय को गंवाए बिना अगर आप इसको एक्सेप्ट करते हैं और इस पर काम करते हैं, तो जिस चीज़ में भी आप शुरुआत करना चाहते हैं, बिगनिंग करना चाहते हैं, तो आप काफ़ी अच्छी बिगनिंग इसमें कर सकते हैं, अच्छी शुरुआत कर सकते हैं और इसमें काफ़ी अच्छे रिटर्न्स भी आपको आगे जाकर फ्यूचर में जाकर मिल सकते हैं। तो आपका जो प्रेजेंट एनर्जी है वो काफ़ी अच्छी है, गुड है। तो आपका फ्यूचर कैसा रहने वाला है? तो GEMINI हम देखते हैं कि आपका जो नियरेस्ट फ्यूचर है, जजमेंट का कार्ड आया है। तो हो सकता है कि PAST में कुछ ना कुछ आपने गलतियाँ की हों, हो सकता है कोई आपने प्रपोजल ठुकरा दिया हो, जो आपको नौकरी मिल रही थी या जिस बिजनेस में भी आप काम कर रहे थे या जहाँ आप काम कर रहे थे, किसी कारणवश आपने उसको छोड़ दिया हो। और हो सकता है कि ये रिश्ते के लिए भी ये कार्ड होता है कि आपका शादीशुदा ज़िंदगी जो लाइफ आपकी चल रही थी उसमें सेपरेशन हो गया हो, दूरियाँ आ गई हो। तो ये जो कार्ड है ये माफ़ करने का और माफ़ी मांगने का है। तो अगर आप जहाँ काम कर रहे थे, जहाँ आप बिजनेस कर रहे थे, जहाँ आप फाइनेंस के से रिलेटेड, वेल्थ से रिलेटेड कोई भी काम कर रहे थे और वो आपने छोड़ दी है या छूट गई है, तो अगर आप वहाँ जाकर उनसे माफ़ी मांगते हैं और दूसरों को माफ़ करते हैं और भग-, आप अपने को सरेंडर वे में अगर आप काम करते हैं तो किसी चीज़ में नोक झोंक नहीं करते, उसमें आ, कोई आ, आ, किसी काम में ये नहीं निकालते कि ये काम गलत है, ये सही है, आप उसमें तर्क वितर्क नहीं करते और सरेंडर वे में अगर आप काम करते हैं तो आप दोबारा से अगर आपने अपना प्यार खोया है, अपना रिलेशन खोया है तो उसमें रिकॉन्सिलेशन हो सकता है। और अगर आपने जॉब या बिजनेस या फाइनेंस में घाटा उठाया है, उससे आप छोड़ चुके हैं तो उस, उसमें भी आप दोबारा से शुरुआत कर सकते हैं, नई बिगनिंग कर सकते हैं। तो यूनिवर्सिटी आपके साथ है, ब्लेसिंग्स आपको मिल रही हैं। अगर आप ऐसा करेंगे, दोबारा से उसको शुरू करेंगे, लेकिन आपको सामने वाले को माफ़ करना पड़ेगा और उस और उससे माफ़ी भी मतलब माफ़ी भी मांगनी पड़ेगी। अगर उसको माफ़ कर देते हैं और उससे माफ़ी मांग लेते हैं तो अपने फ्यूचर को आप दोबारा से शुरू कर सकते हैं जहाँ से आपने छोड़ा था। एक नई बिगनिंग, नई शुरुआत उसमें हो सकती है और अपने फ्यूचर को आप काफ़ी अच्छा ब्राइट लेकर जा सकते हैं। और यूनिवर्स भी आपके साथ है, ब्लेसिंग्स आपको मिल रही हैं। जो अगर इसमें ये गड़े मुर्दे उखाड़ने का कार्ड है, अगर आप इसमें गड़े मुर्दे नहीं उखाड़ते, ज़्यादा नोक झोंक नहीं करते, ज़्यादा खिंचाव नहीं करते बातों का, तो आप अपने काम को दोबारा से या कह सकते हैं कि रीगेन इसमें आप कर सकते हैं। अच्छा जो खोया हुआ था उसको दोबारा से आप पा सकते हैं। जस्टिस, ये <clears throat> GEMINI आपके लिए जस्टिस का कार्ड आया है कि ये बिल्कुल माप तोल कर मिलेगा, जैसा आप कर्म करेंगे उसके अकॉर्डिंग ही आपको फल मिलेगा। अगर तो मेहनत करते हैं, एफर्ट लगाते हैं और आप अच्छा काम करते हैं तो आपको इसका अच्छा रिजल्ट मिलने वाला है। लेकिन आप अगर गलत काम करेंगे तो इसका नतीजा भी गलत ही होगा। तो ये टिट फॉर टैट, जैसे को तैसा वाला कार्ड है, गाइडेंस मिल रही है कि अच्छे कर्म करिए, अच्छे फल पाइए। तो जैसा आप कर्म करेंगे वैसा ही इसके अकॉर्डिंग बिल्कुल नाप तोल कर आपको फल मिलेगा। यूनिवर्स ही आपके साथ न्याय करेंगे, तो ये कर्मानुसार आपको न्याय इसमें मिल सकता है। तो आज के लिए इतना ही फ्रेंड्स, फिर एक नई वीडियो के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट्स कीजिए, कंजूसी मत बरतिए प्लीज़। आप सब्सक्राइबर, आप खूब सब्सक्राइब कीजिए, अपने फ्रेंड्स से करवाइए, अपनी फैमिली से करवाइए, अपने दोस्तों से करवाइए, ताकि आपको नई नई वीडियोस देखने को मिले। और कमेंट्स कीजिए, अगर आपको कोई गलती नज़र आती है तो प्लीज़ उसको भी बताइए ताकि मैं उसको सुधार सकूं। तो और ये आप अगर सब्सक्राइब करते हैं और अच्छे अच्छे व्यूज़ देते हैं, कमेंट्स देते हैं, तो ये आपकी तरफ से मेरे लिए दिवाली का गिफ्ट होगा, क्योंकि आज दिवाली है तो गिफ्ट देना तो बनता है। तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। फिर एक नई वीडियो के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्ते। अपना प्यार और आशीर्वाद मुझ पर बनाए रखिएगा। तो चलिए चलते हैं। Thank you so much. नमस्ते।